एक तरफ जहां पूरा देश कोरोना महमारी से जूज रहा है वहीं दूसरी तरफ मद्यप्रदेश की सियासत से जुड़ी खबरे सोशल मीडिया पर जबर्दस्त वारल हो रही है दरफ सोशल मीडिया पर बीजेपी में शामिल हुए नेता जोतरादित्य सिंध्या के पार्टी छोड़ने की खबर वाइरल हो रही है सबसे पहले वाइरल पोस्ट पर एक नजर डालते हैं दरसल ट्विटर पर इंडिया टीवी नाम के एक ट्विटर हैंडल से ट्विट में लिखा गया है सूत्रों के हवाले से खबर भाजपानेता जोतरादित्य सिंध्या सोंबार तक भाजपा छोड़ने की तैयारी में बोले मंतरी बनाओ या परिणाम भुखतने को तैयार रहे शिवराज इनके कारण इज़द भी गई और कुछ मिला भी नहीं मामा और मोदी ने मिल कर फसाया जब सोशल मीडिया और सियासत की बात हो तो लोगों तक ऐसी खबरे पहुचने में देर नहीं लगती बता दे कि ट्विट किये जाने के तुरंथ इस ट्विट को हजारों यूजर ने लाइक किया और री ट्विट किया सोशल मीडिया यूजर समझ रहे हैं कि ये ट्विट न्यूज चैनल इंडिया टीवी का है इसे फेस्बुक पर भी बहुत से लोग शेयर कर रहे है आपको बता दे कि इस ट्विट को लोग इसलिए शेयर करना शुरू कर दिये क्योंकि ये ट्विट इंडिया टीवी न्यूज चैनल से मिलता जुलता लोगों का फोटो लगा हुआ था लेकिन बाद में साफ हो गया है कि जिस ट्विटर हैंडल से ये ट्विट किया गया है वो न्यूज चैनल इंडिया टीवी का आधिकारिक ट्विटर हैंडल नहीं है दरसल इस हैंडल के परिचे में सपस्ट रूप से ये लिखा गया है कि ये एक पैरोडी अकाउंट है इसकी प्रोफाइल फोटो में भी इंडिया टीवी के लोगों के साथ फर्जी लिखा हुआ है आपको बता दे कि मध्यप्रदेश में 24 विधान सभा उवजनाव को लेकर सियासी माथापच्ची और तैयारियां जोरो पर है ऐसे में इस तरह की खबरों का वाइरल होने से सियासी घमासान पैदा होने जैसा हो जाता है जो तिरादित्य सिंध्या के परसनल असिस्टेंट ने मीडिया से कहा कि वाइरल ट्विट फर्जी है हमें कुछ अखवारों की क्लिपिंग भेजी जिसमें दावा किया गया है कि सिंध्या और बीजेपी के बीच सब ठीक है ये खबरे निराधार है इन्हें कॉंग्रेस ने चपवाया और प्रसारित किया है बहराल सोशल मीडिया पर किया जा रहा ये दावा गलत है कि सिंध्या मद्रप्रदेश सरकार की कैबिनेट में जगे नहीं मिलने से नाराज है और बीजेपी छोड़ कर कॉंग्रेस में लोटना चाते हैं